नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं नॉलेज बज वरास को बडियों में हम बात करेंगे जेपी एसी के ऑफिस्यल एंसर की की बारे में जिसका एक्जाम 19 से 19 सब्टेंबर को 2021 में हुआ था ठीक है आप सभी ने एक्जाम दिया होगा प्रिलिम्स का एक्जाम तो एंसर की ऑ अपको कुछ नहीं करना इस वाले लिंक पे जहां हाथ का चिन ने बन रहा वहाँ पे क्लिक कीजएगा जैसे क्लिक कीजएगा आपके सामने एक पेज खुलेगा और यह पेज मैंने पहले से खुला हुआ था फिर से रिया अप्लोड हो गया जहां पर आपको बताया गया है आयोग सेवा ने जो परतियों किता हुआ था प्रारंभीक परतियों किता जो हुआ था 19 सप्टेंबर को यहां पर डेट भी दिया हुआ है यहां से हमने डाउनलोड किया है और अगर कोई आपको डाउट है तो 289 2021 तक आप क्या कर सकते हैं अपने डाउट को सिंगल पीडिया बना कर इमेल कर सकते हैं इनके इस आईडी पर इमेल आईडी है एंसर की एंसर की ओबी जे एड़ेट जीबी एसी डॉट जी ओवी डॉट इन पर अब भी सकते हैं और निधारी तिथी है 289 2021 के पस्चात आवेदनों को पर विचार नहीं किया जाएगा ठीक है ना 28 तारीक सकते हैं मतलब साथ दिनों का समय दिया गया है जैसे क्रमांग संख्या प्रसंख्या और उत्तर में क्या गलती है उत्तर क्या होना चाहिए और आपत्ती का अधार क्या है साथ से क्या है सबूत क्या है वह आपको भीजना है यह लिखके ठीक है और यहां देखेगा एंसर की ह और डी यहां पर दिख रहा होगा चल्ग चार शेट थे वहां पर देखेंगे पहला ओला था जिएस पर बन था आप जी एस प्रीपर टू जो जो एक्जाम हुआ तो दो बज़े से चार बज़े तक है उसका इंसर की देखेगा तो सेट 1 हो गया सेट B हो गया सिरीज सब्सक्राइब कोई भी दिक्कत नहीं होगा और आप असनी से क्वालिफाई हो जाएगा तो छोटा सब्डेट जनातों दोस्तों जेपी इस्टे की रिगार्डिंग तो अगर कोई भी अपडेट आएगा तो मैं कोशिस करूंगा कि आप लोगो जल से जल प्रोवाइड करवादू और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को प्लीज लाइक करके चैनल को प्लीज सपर्पोर्ट कीजिए का असा करता हूं कि आज के दिन आप लोगा कफी अच्छे रहे अगली वीडियो में फिर से बुलते हैं टाइक्यों कि अ झाल